Hello traders and welcome back to the video. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे चार Intraday stocks के बारे में जो आप कल ट्रेड कर सकते हो और इन सभी के पीछे का क्या लॉजिक है, क्या एनालिसिस है, पूरा हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो मैं तो मैं आपको चार Intraday stocks प्रोवाइड करूंगा और इसके पीछे का क्या एनालिसिस है, क्या लॉजिक है, डिटेल में हम देखने वाले हैं। और किस stock पे, किस पॉइंट पे आप एंट्री ले सकते हो, क्या टारगेट रहेगा, क्या स्टॉप लॉस रखना है, ये सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। आज हमने मार्केट देखा, निफ्टी आज काफ़ी दिनों बाद बुलिश मूवमेंट में दिखाई दी। साथ ही निफ्टी ने दो परसेंट और Banknifty ने चार परसेंट क्लोज दिया। ठीक है गाइस, एच डी एफ सी और एच डी एफ सी का जो मर्जर हुआ यहाँ पर, उस न्यूज़ की वजह से H D F C bank जैसे स्टॉक्स दस परसेंट या दस परसेंट से ऊपर की क्लोजिंग यहाँ पे दी हुई है। तो हम निफ्टी को देखने वाले हैं सबसे पहले। तो निफ्टी को यहाँ पे देखें तो यहाँ पे जो निफ्टी का हाई है, ठीक है, वो हाई है यहाँ पे अट्ठारह हज़ार छः सौ पचास मान के चलो आप, ठीक है। तो अठारह छः सौ पचास, और जब तक यहाँ पे अठारह हज़ार अठारह अठारह हज़ार तीन सौ पचास के लेवल को ब्रेक नहीं करता है जब तक निफ्टी, तब तक यहाँ पे साइडवेज आप इसको यहाँ पे, मेरा मानना है यहाँ पे साइडवेज जा सकता है बैंक सॉरी निफ्टी, ठीक है गाइस। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम जो चार stock जो आप कल ट्रेड कर सकते हो, और उसके बाद हम बात करेंगे जो स्टॉक्स आज के सेशन के लिए प्रोवाइड किए किए थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया। तो सबसे पहले हमारा जो stock रहने वाला है वो रहेगा F M G C G F M G C sector से, जो कि हमारा सबसे पहला stock है डाबर। तो 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चल पड़ते हैं हम। यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे जो डाबर में जो हमारा एनालिसिस है वो हमारा एनालिसिस यहाँ पे हॉरिजॉन्टल जो एक यहाँ पे फर्स्ट टाइम यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस फेस कर रहा था डाबर। तो यहाँ पे जब जब इसका ब्रेकआउट हुआ एक एक अच्छा बुलिश मूवमेंट में दिखाई दिया। एंड then यहाँ पे एक और हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस फेस करेगा डाबर। तो गाइज यहाँ पे जब फाइव फोर एट पे निकलता है अगर डाबर, तो कल आप इस पे बाय कर सकते हो। और टारगेट हमारा रहेगा five five two and second target हमारा रहेगा triple five and S L इसमें रहेगा फाइव फोर फोर का, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे फर्स्ट इंटरडे stock हमारा जो रहेगा डाबर रहेगा। एंड सेकंड Intraday stocks की बात करें तो सेकंड हमारा रहेगा यूपीएल। यूपीएल में क्या एनालिसिस है हम डिटेल में समझेंगे। यहाँ पे यूपीएल में हमारा एनालिसिस है, यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन का रेजिस्टेंस फेस कर रहा है यूपीएल। फर्स्ट टाइम यहाँ पे यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, सेकंड टाइम यहाँ पे, थर्ड टाइम यहाँ पे एंड फोर्थ फिफ्थ एंड जब गाइज यहाँ से uh, यहाँ से अगर अपसाइड जाता है यूपीएल, यहाँ पे गाइज मैं बाइंग बाइंग लेवल ही प्रोवाइड करूँगा। यहाँ पे सेलिंग लेवल्स भी बन रहे हैं बट because यहाँ पे मार्केट बुलिश है तो हम अपसाइड ही जाएंगे, बाइंग बाइंग साइड। तो यहाँ से अगर यूपीएल कल सेवन नाइन वन पे निकलता है तो आप बाय कर सकते हो एंड सेवन नाइन फाइव यहाँ पे हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा एंड सेकंड टारगेट टारगेट हमारा रहेगा सेवन नाइन एट, ठीक है। और जो एस एल रहेगा हमारा वो रहेगा सेवन एट एट, ठीक है। तो ये रह, रहने वाला है कल के लिए सेकंड Intraday stocks की लिस्ट में, ठीक है गाइस। एंड थर्ड हमारा रहेगा एक्सिस बैंक, uh, क्योंकि अभी बैंक्स जो है बुलिश है तो यहाँ पे हमारा uh, इसमें भी एक बुलिश का व्यू, बुलिश साइड व्यू रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक सैंडिंग ट्रायंगल पैटर्न भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है हमें uh, जो एक्सिस बैंक है। तो इसमें अगर कल यहाँ से एक्सिस बैंक सेवन एट सेवन पे निकलता है तो आप बाय कर सकते हो। टारगेट हमारा रहेगा seven nine six and S L हमारा रहेगा सेवन एट ज़ीरो। गाइज यहाँ पे एक और एस एल है जो कि सेकंड एस एल रहेगा। अगर सेवन एट ज़ीरो पे एक्सिस बैंक आता है आपकी एंट्री के बाद तो आप यहाँ पे एक और एस एल लगा सकते हो सेवन सेवन एट का, क्योंकि यहाँ से सेवन एट ज़ीरो से फिर से मूव दे सकता है अपसाइड को एक्सिस बैंक, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैं प्रेफर करूँगा गाइज, यहाँ पे सेवन एट ज़ीरो पे ही आप अपना स्टॉप लॉस ले हिट ले लें अगर एक्सिस बैंक एंट्री के बाद नीचे आता है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे फोर्थ Intraday stocks रहने stock जो रहने वाले हैं हमारा रहने वाला है that is Reliance. तो रिलायंस में क्या एनालिसिस है, रिलायंस में inverse head and shoulder pattern बन बनता हुआ दिखाई दे रहा है हमें। तो यहाँ से अगर कल रिलायंस जो है, सो गाइज यहाँ पे जो कल रिलायंस है अगर टू सिक्स सिक्स एट पे निकलता है तो आप बाय कर सकते हो। टारगेट हमारा रहेगा two six eight zero and second target हमारा रहेगा टू सिक्स एट एट, ठीक है गाइस। एंड एस एल जो इसमें रहने वाला है रहने वाला है इसमें एस एल तो टू सिक्स फाइव एट ये हमारा एस एल रहेगा इसमें। और गाइज तो यहाँ पे ये जो फोर Intraday stocks है आप कल के सेशन में ट्रेड कर सकते हो। जो गाइज फर्स्ट पिक की बात करूँ मैं अपनी, तो फर्स्ट पिक में रहने वाले हमारा डाबर एंड सेकंड पिक हमारा रहेगा यूपीएल। तो आप गाइज जो हमारा फर्स्ट पिक है डाबर, उसमें आप कल उसको ट्रैक कर सकते हो एंड सेकंड जो पिक रह, रहेगा हमारा वो रहेगा यूपीएल। तो गाइज इन दोनों को आप कल अच्छे से जो बाइंग लेवल दिए हुए हैं हमने उन पे आप का, काम करो, आपको एक बहुत अच्छा मोमेंट इनमें मिलेगा कल, ठीक है गाइस। इनको ट्रैक करो गाइस कल। एंड गाइस जो आज के सेशन में, आज के सेशन के लिए जो हमने Intraday stocks प्रोवाइड किए थे उनका, चलिए उनकी बात करते हैं। उनकी फर्स्ट हमारा फर्स्ट हमारा था भारत फोर्ज। तो यहाँ पे भारत फोर्ज सबसे पहले गाइज यहाँ पे जो मार्केट था बहुत ज़्यादा गैप अप ओपन हुआ, उसकी वजह से भारत फोर्ज का जो stock था जो हमने कल प्रोवाइड किया था आज के सेशन के लिए, तो गाइज यहाँ पे एंट्री लेवल हमने मिस कर दिया, इसलिए ये तो अवॉइड हो गया, ठीक है गाइज। फर्स्ट जो हमारा stock था वो अवॉइड हो गया because यहाँ पे जो हमारे एंट्री पॉइंट थे उसके ऊपर मार्केट ओपन हुआ, ठीक है। सेकंड हमारा था औरबिंदो फार्मा। औरबिंदो फार्मा में क्या एनालिसिस थे हमारे, तो गाइज यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जब मार्केट ओपन हुआ था तो यहाँ से गैप अप ओपन ओपनिंग दी थी औरबिंदो फार्मा ने, stock ने। तो गाइज यहाँ पे औरबिंदो फार्मा यहाँ पे जब ग्यारह दस, दस ग्यारह बजे यहाँ पे फिर से रेजिस्टेंस के पास आया था, यहाँ पे जो सपोर्ट बन रहा था कल, रेजिस्टेंस बन रहा था सॉरी, तो यहाँ पे वो वही रेजिस्टेंस आज सपोर्ट की तरह काम किया और यहाँ से फिर, यहाँ से हमारे एंट्री लेवल्स बन रहे, बने जो कि हमारे बने दस, साढ़े दस के आसपास। तो अगर आपने साढ़े दस के आसपास इसको ट्रैक किया होगा तो आपने एक अच्छा यहाँ पे जैकपॉट बोल सकते हैं इसको, बहुत अच्छा बुलिश मूवमेंट दिखाई दिया औरबिंदो फार्मा में। तो गाइज़ यहाँ पे ये वाला stock हमारा बहुत अच्छा परफॉर्म किया, एक stock, ठीक है गाइज। सेकंड थर्ड stock हमारा था जो कि था H D F C life. H D F C की लाइफ की बात करते हैं तो यहाँ पे जो H D F C life है ये यहाँ पे अवॉइड हो गया because यहाँ पे जो हमारे एंट्री पॉइंट से उनसे उनके ऊपर H D F C open हुआ, ठीक है। तो ये भी इग्नोर हो गया because फिर उसके बाद यहाँ से H D F C life का जो stock था वो नीचे आया नहीं, तो हमें एंट्री करने का मौका नहीं मिला, ठीक है गाइस। तो ये वाला भी इग्नोर हो गया। तो गाइस जो लास्ट हमारा था वो था लुपिन। लुपिन में क्या एनालिसिस थे गाइस, यहाँ पे लुपिन हमारा ओपन हुआ था जो कि मार्केट, जैसे मैंने बताया कि मार्केट गैप अप ओपन हुआ, तो ये भी एक gap up, gap up opening दी इसने, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे एंट्री एंट्री की बात करूँ तो एंट्री तो हमें इसने इसमें नहीं मिली, तो अवॉइड हो गया ये भी। तो गाइस अगर यहाँ पे अगर आप यहाँ जैसे आपने एंट्री बना ली होता अगर सेवन सिक्स एट पे, ठीक है, तो आपको एक बहुत ज़्यादा अच्छा जैकपॉट ट्रेड मिलता। तो गाइज़ ये थे हमारे कल के, कल जो हमने stocks प्रोवाइड किए थे आज के सेशन के लिए। तो गाइज़ यहाँ पे जो तीन stocks थे उन्होंने तो वो तो अवॉइड हो गए because यहाँ पे कुछ गैप गैप अप ओपनिंग की वजह से। तो गाइस जो हमारा एक stock था उसने भी एक बहुत अच्छा जैकपॉट ट्रेड वो साबित हुआ। तो यहाँ पे गाइस चार में से एक stock तो चल चला हमारा, वो और उसने भी एक जैकपॉट ट्रेड दिया। तो गाइज़ यहाँ पे जो मैंने आज कल के सेशन के लिए जो लेवल्स प्रोवाइड करे हैं और जो stocks प्रोवाइड करे हैं चार, तो उनमें से आप ट्रैक कर सकते हो डाबर और लुपिन को अच्छे से, क्योंकि कल उनमें बहुत अच्छा एक बुलिश मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ठीक है गाइज़, चलो ठीक है guys, thank you so much. जिसके पास डीमेट अकाउंट नहीं है वो डीमेट अपना अकाउंट करवा अकाउंट ओपन करवा लो। हमारे डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक है, उससे आप जीरोधा फायर्स और ग्रो में आप करवा सकते हो demat account open. And guys next हमारा टेलीग्राम चैनल भी हमने बना लिया है, क्रिएट कर लिया है। तो गाइज उसको जिसको भी ज्वाइन करना है टेलीग्राम ग्रुप, तो वहाँ पे आप चैनल तो वहाँ पे आप कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज्वाइन कर लो। डेफिनेटली वहाँ वहाँ पे मैं एक्टिव रहने वाला हूँ अभी कुछ दिनों से, कुछ दिनों में, क्योंकि वहाँ पे मैं रेगुलर एक stock आपको प्रोवाइड करूँगा इंटरडे पर्पज़ के लिए, जो कि आप ट्रेड कर सकते हो इंटरडे में। ठीक है guys, thank you guys so much. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye traders.